अब मैं महामनलेश्वर पूजपास स्वामी श्री अरिजिन पूरी जी महाराज के पावन चर्णों में प्रार्तना करूँगा कि वे भी अपना संदेश और आशीर वचन हम सब लोगों को दें पूजपास स्वामी जी हम सब के लिए बड़े गवरुप की बात है महाराश्ट्री के उदार चरित्रों का गाएन सभी महापुर्शों ने किया है और मैं पिछले 46 साथ पहली मुलाकाद हमारी राश्टार की भूमे पर कोई मंच पर और तब से बहुत बार मिले सद्व मिलते ही रहते हैं कई जगए मंच पर भी कारिकर मुगा हमने देशों में भी देशों में भी देखा शंतों का आउतरन बारतिय सुंकृति की पुनर जागरन और उपदार के लिए होता जैसे की भगवाल का होता ऐसे ही हमारे स्थर्देश स्वामी जी महराज जिनका वेक्तित्तु कर्तित्तु चिंतन सबकुछ वेद दर्शन सर्वे वहंतु सुकना इस समर्वे का मतलब यही है उसको ले करके महराज श्री ने सरातिन जगत का मानों जगत का बड़ा परशस्त मार्ग दर्शन किया है मापरशन ने अपने उद्गार रखे हमारे जुना पिठा धिश्वर महराज की होती मैं क्या कहूँ यह भी एक उपलब्दी है बिना पुन्य के दिप संतान की प्राप्ती नहीं होती आश्रम बन जाते हैं सरस्ताइं बन जाते हैं लेकिन उनको समानने वाला उस पताका को आगे फाराने वाला भगवान श्री राम का चरित्र करवान के जैसा लिखा है बुले लगू पति कीदती भी मल पताका और देंड समान भयो जस्र जाका लक्ष्मुणी का जंडा एक लाग का हो लेकिन पांच रुपय के देंडा नहो तो जंडा की कोई की मत बोलो फाराने के लिए पांच रुपय के देंडा चाहिए राम चरित्र को फाराने के लिए लक्ष्मुण कर चरित्र देंडा के तरह सिद्वगा हमारे पतंजरी संदेश को फाराने के लिए योगुर जहां जा रहे साथ में आचारवाल करसंजी भी वो जन्दा को फाराने के लिए जन्दा कर काम कर रहा है इसी तरह से हमारे महराश स्री सन्याज जगत के गवरों सनातन जगत के गवरों हरद्वार की एक बड़ी भारी उपलबधी महराश सत्मित्रान गिरीजी महराश के योकिसिस के फ्राप्ति होई है हमारे जुना खाले का सुन्या जिक्रत का भारत माता मंदिर का समन्वे ट्रस्ट का ये सवबाग है इस उप्रवदी पर मैं दोनों गुरुक्षिस को बढ़ाई देता हूँ और एक शेक यग किये हैं लेकिन हम फिर भी एक शबत कहूंगा कि पिछले बार सीता माता का यग ये पहली बार सुना और गंगा माता का यग करके बड़ा लोगों ने परसंदेश दिया है हमें संदेश दिया है और ये बड़ी भारी कित्त किता है एक नया मार्क दशन हम सब को मिला है और गंगा जी की धारा को गंगा तो स्वक्ष थी, स्वक्ष है, स्वक्ष रहेगी धारा में जो मल आ गया है उसको नेवल करने के लिए हम लुक्षतत परियाद दिन रहे सरकार का ही काम नहीं, जन जन का ही काम है क्या है, कैसे है, आने वाली महापुषियों के द्वरा भी आप सुनेंगे पुला इस आयोजन के लिए मैं आपको बजाई देता हूँ और आप सब भक्तों का हरुगार के पावन नगरी में अविननन स्वागत हमारे बीच में पूझ पाद स्वामी नारेंड संपरदाय के पूझ स्वामी जी महाराज, शीवाधो प्रिदाश जी महाराज उपस्तित है मैं उनके पावन चर्णों में प्रार्थन करूँगा कि वे भी इस आउसर पर अपना संदेश हम सब लोगों को दें पूझ पूझ स्वामी जी महाराज जिनका जीवन मा भगवती भागी रथी जैसा निर्मल है ऐसे गुरुदेव के चर्णों में हमारे हजार हजार वंदन है स्वामी जी महाराज सयम समन्वई के स्वरूप है भारत वर्ष के रूशी जीश परब्रम को मानते हैं वो भी समन्वई स्वरूप है मा भारती भी समन्वई स्वरूप है और पुझ पाद गुरुदेव भी समन्वई की मुर्टी है यह पूरा मंच समन्वई का मंच हम दर्शन दे रहा है और हमारे पुजिपाद अवदेशन जी महराज के बारे में मैं क्या कहूँ भारत वर्ष के सारे सन्यासी उनको आदर्श मानते हैं और योग गुर जी बाबा जी आपने आपने बहुत बड़े रेसलर को हराया है और रेसलर खाली रेसलर नहीं है बड़ी बड़ी मर्टी नेशनल कमपन्यों को भी आपने हराया है और मा भारते की सेवा की है समन्वे अलंकर अनुप्राप्त करने वाले बालकरश्दाजी महराज को भी मेरा प्रणाम गुरुदेव का स्वास्थी अच्छा रहे और हमें मार्क दर्शन सदयु करते रहे इतनी प्रार्थना के साथ मेरी वाने को विराम देता हो अस्तु धन्यवाद अब हम जिस महनी ये छण की प्रतिक्षा कर रहे थे समनवे सेवा ट्रस्ट के द्वारा भारत माता मंदिर के द्वारा पूज महराज श्री के द्वारा स्रजित समनवे अलंकरण हम इसको समनवे पुरुसकार भी बोलते हैं समनवे सम्मान भी बोलते हैं पर समनवे अलंकरण का ये कारिक्रम है मैं इसमें बहुत विलंबला लगाते हुए हमारे बीच में आचारी शी बाल कृष्णी जी उपस्तित है आप कुलपती पतंजली विश्व विद्याले हरीद्वार के हैं मैं आचारी शी कृष्ण कान्त चतरुवेदी जी से प्रार्शना करूगा कि आचारी जी का पर्चे देते हुए और उनके अभिनंदन में चो कुछ शब्द हम लोगोंने संजोए हैं उसका भी वो वाचल करेंगे आचारी श्व विद्यी जी आज इस विक्तित्व का हम अभिनंदन करने अलंकरन करने के लिए उपस्तित हुए है वह एक लंबी परंपरा की अत्यंत उज्वल करिये पूजपाद हमारे सद्गुर्देव ने ये अनेक प्रकार के मानक स्थापित किये जिनकी चर्चा हो रही है प्रतंबार उसी तरह से उन्होंने समनवे अलंकरन समनवे पुरुसकार के रूप में लोगों को ये बताने के लिए कि प्रत्यक शेत्र में सामान्य जीवन से असामान्य बनने की वामन से विरात बनने की सामर्थ जो मनुस्य के अंदर नहित है उसे पुरुसकार के पुरुसकार और अलंकरन का कारिय संपन्न किया 45 वर्ष के वह में हमारे श्री आचार बाल कृष्णी जी ने जो कारिय किया है वहां असाधारण है मेक इन इंडिया के रूप में भी यदि विचार करें तो भी असाधारण है आज हमारे देश के संपन्नतम व्यक्तियों में वे 25 व्यक्ति हैं वे सारे संसार में भारत वर्ष के असाधारण व्यक्तियों इतने बड़े व्यक्ति होने पर इतने बड़े काम करने पर भी किस तरह से बड़े व्यक्ति को रहना चाहिए आप उनकी वेश भूशा उनका व्यवहार और उनका आचरन उनका समर्पन देख करके अर्मान कर सकते हैं वे अनेक संस्थाओं के अध्यक्ष हैं वे कुलपती हैं पतंजली विश्व विद्याले के और उसके अलावा अनेक संस्थाओं का कार्य उनके द्वारा संपन्न हो रहा है महासचिव पतंजली योग पीट अध्याक्षेवं प्रबंदने देशक पतंजली आयरवेद हरिद्वार इसी तरह से केवल इतना ही नहीं है कि क्रिया उसके साथ साथ बहुत धिक चेतना की अभिदती भी उनके द्वारा अनेक रूपों में हुई है अनेक गरंथों के स्रजन के माध्यम से आयरवेद सिद्धांत रहिश्य आयरवेद जड़ीबूती रहिश्य भोजन कौतू अलम आयरवेद महोददी अजीरन अम्रतमंजरी विचार करांती ये नेपाली गरंथे इस परकार हम ये देखते हैं कि एक घ्रती के अंदर कितनी अस कोई द्ति होना चाहिए पूजपात स्वामी सत्यमत्रानंदी गिरीजी महराज ने वह कार्य संपन्न किया अब मैं केवल वाचन के द्वारा ये अलंकरन का पाथ कर रहा हूं और उसकी विधी आगे प्रारंब होगी समन्वे सेवा ट्रस्ट हरिद्वार समन्वे अलंकरन आ तित्व के धनी, स्वदेश और स्वदेशी के प्रबल समर्थक, समरक्षक, प्रियोक्ता, भारती वनस्पती विज्ञान के अधुनातन प्रामानिक अन्वेशक, पतंजली विश्व विध्याले के कुलपती तथा अनेक तत्षद्रश संस्थानों के महत्वपूर्ण एवं वरिष्ठ दायक्तियों के सफल निर्वाहक, भारत वर्ष के महा महिम राष्ट्रपती, नेपाल के माननी प्रधान मंत्री, एविं विविन संस्थाओं के प्रमुखों द्वारा, गौरव पूर्ण संवानों से सुशोवित, आयुरवेद सिद्धान्त रहश्य, तथा अने विद्ध उत्कर्ष्ट गृंतों के प्रनेतार पतंजल योग साधना के दीपस्तंभ आयुरवेदेमं बनोसिरी में सन्निहित गोनों को जन्सामान्य में प्रसारित करने हेतु अहरनिश प्रयत्नशील, सम्माननिय आचारिय श्री बाल कृष्णी जी को समन्वे सेवा ट्रस हरिद्वार उत्तरा खंड समन्वे अलंकरं प्रदान करते हुए गौरव का अनुभव करता है स्वामी सत्य मित्रानंद गिरे सनिवार फालगुन शुक्ल अश्टमी संबत 2073 तदनुसार दिनांग 4 मार्च 2017 आचार बाल कृष्णी जी का हार्दिक अभिनंदन हार्दिक वर प्रदाज के चरणों में निवेदन करूंगा कि वह आचार श्री का संमान करेंगे अलंकरं प्रदान करेंगे और समन्वे सेवा ट्रस्ट के ट्रस्टी गर पीछे पार्श भाग में आजए ज़िए सभी को आवन्तित करता हूं हम सब को इसमरन होगा इसके पूर्व ये समनवे अलंकरन योगरिशी पूजपास स्वामी शी रामदेव जी महाराज को इसी परिसर में प्रदान किया गया था आज आचार बाले करशनी जी को ये सम्बान देकर समनवे सेवा ट्रस्ट और पूजय स्वामी щी महाराज के प्रेणा से गठित सारे ट्रस्ट और सारी संस्थाए कर्व का अनुव करती है मैं आप सब लोगों से प्रार्तना करूँगा कि आप मेरे साथ भारत माता की जैजै कार करें बहुले भारत माता की इनका विश्व के उद्व्ड पतियों में आरब पतियों में नाम हो ऐसे बालकुष्ट महराज को आचार बालकुष्ट को एक गरीब सन्याशी किवल दो लाख रुपए की एक छोटी सी दक्षणा प्रुदान कर रहा है उन्होंने इसे स्विकार किया मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ मानपत्र में जितने गुर्ण उनके लिखे गए हैं इसकी अपेक्षा यह जिस सो प्रष्ट का भी मानपत्र होता तो वो छोटा होता लेकिन समय के अभाव में वो अर्पित किया उन्होंने स्विकार किया पूज स्वामी रामदेव जी महाराज और आचारबाल कुष्ट जी नाम दो हैं शिरीर दो हैं आत्मा एक है उन दोनों को पड़ाम करता हूँ बाद बाद धन अब मैं इस अलंकरन कारिक्रम के पश्चार मैं पूज पात ब्रमचारी शीब्रम स्रूजी महाराज से निवेदन करूँगा कि वे इस अस्वर पर अपना संदेश थे हैं एक छोटा सन्यासी अपने आपको समझ करके इस दुनिया और हिंदुस्तान की सोच को लेकर कि किस तरह से बाहरायाए ये आपके सामने एक जीता-जाकता-उदार्ण महाराज सिरी ने पूरी दुनिया में सन्यात्न दर्म के पताका सन्यात्न दर्म का परचार किया है हिंदुस्तान की पैच़ण आपने कराई है लेकिन आपने 85 साल की उमर में एक जोपड़ी में बैट करके एक सन्यासी के रूप में जो आपने तब और तपस्या की है वो सोच आपकी बाहर आई है ये यग के विल यग नहीं है ये मारा सिरी के अंदर मन की एक सोच है कि ये सोच को बाहर लेकर के आएं के मेरा रास्ट कैसा होना चाहिए मेरा समाज कैसा होना चाहिए इनने रास्ट को यग की एक पैचान दिये रास्ट को यग माना है मेरे रास्ट में रहने वाला लोग खुस रहना चाहिए मेरे राश्ट्र परसंड और कुसाल होना चाहिए मेरे देश के बच्चों में संसकार होना चाहिए जिस तरह से गंगा बैती है निर्मल गंगा बैती है मेरे देश का युवा भी इसी तरह से देश में बहना चाहिए जो हमारे राश्ट्री के पूरी दुनिया में एक पैचान है इंदुस्तान के एक पैचान है संस्कर संस्क्री और संस्कार की ये धरती है इसको एक सन्यासी अपनी सोच को लेकर के भार आया बहुत से संतों ने बात कही है मैं भी ये बात कहना चाहता हूँ गंगा की, निरμल गंगा की एक स्वामी जी कह रहे ते कि मा की गौद निरμल होती है बात सही है बच्चा कोई मा की गौद को गंदा करता है तो मा बच्चे को बाहर नी फेकती उसको साफ करती है और पर्षण होती है इसी तरह गंगा भी है लेकिन हमारा कर्तव्य क्या है उसको लंबा ना खीशते हूं बात कहना चाहता हूं हमारा कर्तव्य क्या है कि मा की गोद मा का किनारा हमें साफ रखना चाहिए आज गंगा की क्या हालत है इसके बारे में महराज स्री ने सोचा ही सोचा है और उसका एक उधान दिया है यग करने से जिस तरह से वातावन सुद होता है अगर हम पहल करें गंगा को मैला नहीं करना है तो किसी की कोई ताकत नहीं गंगा को मैला कर दे पहले अपनी सोच साफ होने चाहिए जल भी साफ होना चाहिए और अपना मन भी साफ होना चाहिए गंगा में हम जाते हैं जाने से पहले हम गंगा के बढ़ती है हमारी आस्ता जागरत होती है हमारा नमन करने का मन करता है हम नमन करते हैं लेकिन जैसे ही गंगा में गुसते हैं उसको मेला करने की कोसिस करते हैं वो नहीं होना चाहिए अपना मन भी और गंगा का जल भी हमें साफ रखना चाहिए मारा सरी आपने यह चीज जो दी है गंगा यग करा करके यह चीज बने ही छोटा लगता हो गंगा यग लेकिन इसकी विसालता को जिस तरह से हम आसमान को नहीं नाप सकते इसी तरह इस यग की भाउना को भे नहीं नाप सकते आपने देश को सोचती है देश को सोचती है कि हमारा देश जहां बगवान विश्णु का देश है राम का देश है कृष्ण का देश है और यग भी बगवान विश्नों का रूप है हमें इन में आस्ता रखने चाहिए ये करने चाहिए मारा सरी एक चीज़ आपने अपने शिशे को के साथ साथ आपना जाए यग किया है उसके साथ साथ आपने एक और यग किया है मैं अपने पुझापाद गुर्देव जी का मेरे गुर्जी का जब सरीर सांत हुआ तो मैंने पुछा था कि मैं समाज की कोई बात कोई पीड़ा लेकर करके जाऊं तो किस संथ के पास जाऊं तो महाराज सीरी ने बिल्कुल भरे मंद से ये बात कही थी कि पुझापाद सत्मितर अन्गिरी जी महाराज के पास जाँ जब भी कोई समस्या है मैं मानता हूँ आपको मेरे आदार्श है लेकि महाराज जी यग्य के साथ-साथ आपने एक और इस देश के उपर ऐसान किया है आपने एक और यग्य किया है वो यग्य किया है बारते संस्कृति के लिए स्री अवदेशा रजी का अपना शिष्य बना करके जो कई वर्सों तक कि इस देश में यग्य की गंद संस्कारों की गंद आपके बाद दमसी इस देश और राश्ट को बिलेगी आपके स्री चर्णों मैं मैं परणाम करते हुए यही आश्रवाद आप हमें अपने लिए और इस राश्ट के लिए मांगता हूँ कि आपका आप जैसा संद इस देश को हमें साम मिलता रहे हैं इस सब्दों के साथ मैं अपने वार्णे को इबराम देता हूँ धन्यवाद और अब मैं बानुपुरा पीठा धिश्वर श्रीमत जगत गुरु शंकराचार पूज्य स्वामी स्री दिव्यानंद तीर्थी जी महराज के पावन चर्णों में निवेदन करूँगा कि इस आउसर पर वो हमें अपना संदेश दे पूज्य स्वामी जी महराज स्वामी जी हमारी पीठ के परिष्ठा जारिये हैं हमारे यां कोई पूर्व नहीं होता हमारे यां कोई भूत नहीं होता अभूत पूर्व होते हैं स्वामी जी का जीवन ही अभूत पूर्व रहा है केवल भारत में ही नहीं विदेशों में जो इन्होंने कारे किया वो प्रसंसनी है नहीं अनुकर्णी है वेज़े तो भानपुरा पीट की भी परवपरा यही रही है जीवित अवस्था में किसी ना किसी को सौप दो स्वामी जी ने स्वामी रामा अश्रम जी को सौपा था उन्होंने मुझे सौपा वही परमपरा इन्होंने भारत मता मंदिर में भी इस्थाफित की है और अपने जीविन रहते हुए उन्होंने परम्योग अवदेशा नंजी को अपना उत्रा देकारी न्यूक्त किया है अवदेशा नंजी को मैं आज से नहीं नबे से जानता हूँ और बड़े मदों संबंद हमारे रहे और इन्होंने जो प्रगती की है मैंने इनको बीज से वरक्ष होते हुए देखा है स्वामे जी ने उनका चैन करके वास्तों में भारत मदा मंदिर को और प्रगती प्रदान करने का कारे किया है कलकल छलचल करती क्या कहती गंगा धारा युग युग से बहता आया पुन्य प्रवाह हमारा गंगा हमारे पुन्यों का प्रतीक है गंगा हमारी संस्क्ति का प्रतीक है गंगा हमारे जीवन का प्रतीक है और उसे को समर्पित यह यग्य वास्तर में एक दीर के काल तक इस्मरन रहेगा और जो गंगा की शुद्धी करन की बात कही जा रही है वो इस यग्य से प्रे ना लेगा मैं एक बात कहकर वानी को विश्राम दूँगा केवल इंडस्ट्रीज का जो पानी पहरा है गंगा में उसको यदि बंद कर दिया जाए तो गंगा पहले भी पवित्र थी आज भी पवित्र है और पवित्र ही रहेगी मैं एक बार पुना स्वामी जी को प्रणाम करता हूँ अवदेशा नंजी को आशिरवात प्रदान करता हूँ और यहां उपस्ते सभी महत्माओं को योग अभिवादन करते हुए वानी को विश्राम देता हूँ ओम शम हमारे पूज गुर्दयों स्वामी की वरिष्ट शिश्या और धारावाहिक प्रवचन करने वाली और अपनी स्वराचित रचनाओं को प्रसुत करने वाली पूज गुर्दयों का आदेश हुआ है कि प्रग्या से हम गीत सुनना चाहते हैं मैं अपनी बहन पूजय पाद स्वामी प्रग्या भारती गिरी जी वो अपनी एक मधूर कंठ से कोकिल कंठ से एक गीत प्रस्तुत करेंगी बहुत सारे लोग जब रंदावन की धर्ती पर जाते हैं तो वहां भगवान बांके विहारी की मूर्ती का दर्शन करते हैं भगवान बांके विहारी की मूर्ती के उपर एक छोटा सा परदा लगा रहता है पुजारी उस परदे को कभी हटाता है कभी फिर गिराता है और इस छोटे से छण का दर्शन करते हुए मेरे मन में कुछ भाव जाग्रत हुआ पुज गुर्देव के आदेश से मैंने उसी अस्तुती करण मैं यहां पर करती हुए मन कुझ में मोहन हम अनुपम दीदार तुम्हारा करते हैं गर रूट के छुपते तो हमसे अश्कों से पुकारा करते हैं मन कुझ में मोहन हम अनुपम दीदार तुम्हारा करते हैं गर रूट के छुपते तो हमसे अश्कों से पुकारा करते हैं कभी धूढ़ा नहीं पाया तो हुई यह निश्ठा की बात है आस्था की बात कभी धूढ़ा नहीं पाया तो हुई लाचारू मगर उम्मीद रही दिल थाम जुका सर आखों में हम बात निहारा करते हैं मन कुझ मिमोहन हम अनपम दीदार तुम्हारा करते हैं गर रूट के छुपते तो हमसे अश्कों से पुकारा करते हैं तो भगवन का एक सुभाव है सूरत को दिखावकर छुप जाना सूरत को दिखावकर छुप जाना तलपावना तुम्हारी आदत है हम इसको छुडाने की कोई तद्बीर विचारा करते हैं सूरत को दिखावकर छुप जाना तलपावना तुम्हारी आदत है हम इसको छुडाने की कोई तद्बीर विचारा करते हैं मन कुझ में मोहन हम अनुपम दीदार तुम्हारा करते हैं गर रूट के छुपते तो हम से अश्कों से पुकारा करते हैं अंतिम पंक्तियों में समर्पण की बात है निष्ठा, पूर निष्ठा की बात है महभाव की चर्चा है, गोपी भाव की चर्चा है मन कुंज में मोहन हम अनुपम दीदार तुम्हारा करते हैं गर रूट के छुपते तो हम से अश्कों से पुकारा करते हैं तो भी नहीं तेरी राह को नहीं नहीं प्रग्या के पलकों से बुहारा करते हैं मन कुझ में मौहन हम अनुपम दीदार तुम्हारा करते हैं गर रूट के छुपते तो हमसे अश्कों से पुकारा करते हैं गर रूट के छुपते तो हमसे अश्कों से पुकारा करते हैं ओम्शंदी शंदी